Hello everyone, welcome to MS Education TV. इस वीडियो में आपको क्लास 9 फिजिकल एजुकेशन का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के सॉल्व क्वेश्चन पेपर या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो डायरेक्ट गूगल के ऊपर टाइप कर सकते हैं W W W dot M S education T V dot com. First question देखिए, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है 7 अप्रैल को। ए ऑप्शन इसका राइट होगा। क्वेश्चन 2, स्वास्थ्य का शाब्दिक अर्थ है? तो स्वस्थ दिमाग, स्वस्थ आत्मा और स्वस्थ शरीर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन 3, योग शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो इसका राइट आंसर है संस्कृत से, सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 4, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है 31 मई को, ए ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 5, रिले की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसमें जो है कितने खिलाड़ी होते हैं? 4। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। आपको बताना है क्रिकेट जो टीम होती है उसके अंदर जो है कितने खिलाड़ी होते हैं, कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 6, खेलों में लगने वाली सामान्य चोट कौन सी है? तो खेलों में देखिए रगड़, मोच और खिंचाव, ये सभी चोटें लग सकती हैं। तो इसमें जो डी ऑप्शन उपरोक्त सभी ये राइट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 7, साहसिक खेल में डैश शामिल होता है। तो साहसिक खेल में जो है क्या शामिल होता है? देखिए तो एक तो साहस शामिल होता है साहसिक खेल में। नेक्स्ट है चुनौती, ये भी जो है शामिल होती है जो साहसिक खेल होते हैं इनमें, और साथ ही साथ है जोखिम। ये जो चीज़ें हैं जो अगर साहसिक खेल आप खेलेंगे तो उनमें ये चीज़ें शामिल होंगी। नेक्स्ट है एनसीसी का जो अर्थ बताना, फुल फॉर्म बतानी है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल कैडेट कॉर्प, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म होती है, हिंदी में इसको बोलते हैं राष्ट्रीय कैडेट कोर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन 9, हमें किस प्रकार का भोजन करना चाहिए? तो हमें जो है संतुलित और पौष्टिक भोजन जो है करना चाहिए, यानी कि हमें जो है संतुलित और पौष्टिक भोजन करना चाहिए। क्वेश्चन 10, संतोष ट्रॉफी जो है किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? फुटबॉल से। नेक्स्ट है क्वेश्चन 11, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है अरस्तु का। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? अरस्तु। क्वेश्चन 12, योग के आदि गुरु कौन है? तो योग के जो आदि गुरु हैं ये है महर्षि पतंजलि। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महर्षि, महर्षि पतंजलि।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अभिकथन और कारण वाले क्वेश्चन दे रखे हैं। इसमें देखिए पहला जो है अभिकथन दे रखा है, शारीरिक शिक्षा का लक्ष्य सर्वांगीण विकास होता है, तो ये बिल्कुल सही है, ट्रू है। कारण दे रखा है कि शारीरिक विकास के सर्वांगीण विकास के लिए लक्ष्य को शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक और भावनात्मक आदि विकास के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है, तो ये भी क्या है, सही है। और ये जो ऊपर वाले की सही व्याख्या भी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि असर्शन यानी कि अभिकथन और कारण दोनों सही है और जो कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर्टीन, अभिकथन दे रखा है कि आसन का अर्थ है व्यक्ति का सुख की स्थिति में बैठना, तो ये तो सही है बिल्कुल। कारण है कि आसनों को उनके प्रभावों के आधार पर पांच वर्गों में बांटा जाता है, तो दूसरा जो क्या है ये कारण है गलत है। तो इसमें जो सी ऑप्शन है ये क्या होगा, सही, यानी कि अभिकथन सही है लेकिन कारण क्या है, गलत है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पंद्रह, क्वेश्चन दिया गया है कि अभिकथन है कि खेल प्रतियोगिताओं या मुकाबलों से पूर्व खिलाड़ियों के लिए वार्म अप करना अनिवार्य है, तो बिल्कुल सही है कि उन्हें पहले वार्म अप करना चाहिए। कारण है कि खेल प्रतियोगिताओं या मुकाबले के बाद वार्म अप या गरमाना बहुत अनिवार्य है, यानी कि मुकाबले के बाद तो बाद में नहीं गरमाना चाहिए, तो ये तो गलत हो गया, पहले जो है वार्म अप करना चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन, यानी कि ए अभिकथन सही है और जो कारण है वो क्या है, गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे अधि लघु जो है थी लघु उत्तरात्मक प्रश्न स्टार्ट हो चुके हैं। प्रश्न सोलह का, व्यक्तिगत स्वास्थ्य से क्या अभिप्राय है? तो इसका उत्तर है व्यक्तिगत स्वास्थ्य दो शब्दों से मिलकर बना है, व्यक्तिगत एवं स्वास्थ्य। इसका अभिप्राय है कि स्वास्थ्य की सफाई के वे सिद्धांत जो मनुष्य द्वारा यानी कि व्यक्ति द्वारा व्यक्तिगत स्तर पर व्यवहार में लाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवनटीन, भोजन से क्या अभिप्राय है? वे सभी पदार्थ जो हम खाते हैं जिनसे हमारा शरीर बनता है और शरीर की सभी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है तथा ऊर्जा मिलती है उसे भोजन कहते हैं। क्वेश्चन एटीन, प्राणायाम से आप क्या समझते हैं? प्राणायाम दो शब्दों से मिलकर बना है, प्राण प्लस आयाम। प्राण का अर्थ होता है श्वास और आयाम का अर्थ है नियंत्रण या नियम जो है नियमन। इस प्रकार जिसके द्वारा श्वास के नियम व नियंत्रण का अभ्यास किया जाता है उसे प्राणायाम कहते हैं। क्वेश्चन नाइनटीन, खेल का खेल भावना से खेलना चाहिए से क्या अभिप्राय है? इसका अभिप्राय बताना है। तो अभिप्राय है कि हमें खेल को खेल की भावना की तरह जो खेलना चाहिए, खेल से हमें अपने खेल में सुधार करना चाहिए। नेक्स्ट है देखिए हमें दुर दुर्भावना से नहीं खेलना चाहिए, हमें खेल को अपनी क्षमताओं के विकास के लिए खेलना चाहिए। नेक्स्ट है ट्वेंटी, अच्छी मुद्रा क्या है? यानी कि अच्छे तरीके से बैठना। कोई भी अगर हम काम करते हैं, कोई योगा वगैरह करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो हमें अच्छी मुद्रा की ज़रूरी है। ट्वेंटी वन का देखिए साहसिक खेलों का महत्व बताइए। तो साहसिक खेलों में भाग लेने से हमें चुनौतीपूर्ण बाधाओं को पार करने का अवसर मिलता है। इससे हमें साहस व अहम विश्वास का जो है ज्ञान होता है। हमारी चुनौतियों का जो सामना करने की जो शक्ति का जो विकास होता है।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे लघुत्तरात्मक प्रश्न, इसमें प्रश्न दिया गया बाईस का, किन्हीं दो साहसिक खेलों का वर्णन करें। तो साहसिक खेल भूमि, जल और वायु के माध्यम से की जाने वाली गतिविधियां हैं। इनमें उच्च स्तर, उच्च स्तर का जो है जोखिम शामिल होता है, जैसे बाधा दौड़, घुड़सवारी, भाला फेंकना, पर्वतारोहण करना आदि। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, नशीले पदार्थों का सेवन करने से खिलाड़ियों पर क्या दुर्व्यवहार पड़ता है, यानी कि दुष्प्रभाव पड़ता है, उल्लेख कीजिए। तो देखिए कुछ खिलाड़ी अपनी शारीरिक या मानसिक क्षमता को बढ़ाने के लिए नशीले पदार्थों का सेवन करते हैं, परंतु इनके सेवन का जो है उनके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। कई बार खिलाड़ियों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नशीले पदार्थ के सेवन के कारण खेल से बाहर होना पड़ता है। इसके कारण उनके सम्मान और आदर को ठेस पहुंचती है। नेक्स्ट है, कुछ खिलाड़ी बिना किसी कारण की जानकारी के अपने प्रदर्शन को बेहतर बनाने हेतु नशीले पदार्थ का सेवन करते हैं, परंतु बाद में वे उनका जो है खामियाजा भुगतना पड़ता है। मादक पदार्थों का सेवन करने से खिलाड़ी के खेल पर बहुत प्रभाव पड़ता है, यानी कि बुरा प्रभाव पड़ता है, उनका खेल का स्तर जो है कम होता जाता है। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, नॉकआउट पद्धति के गुण व दोष लिखिए। इसके गुण और दोष लिखने हैं। तो देखिए यहाँ पे नॉकआउट के अंतर्गत विगत चार वर्षों का विजयी टीमों को बारी दी जाती है। ऐसा इसलिए किया जाता था कि उनमें जो है टीम का जो है एक तरीके से वो हो सकते पहले चरण में एक दूसरे से के मुकाबले करके हार न जाएं। नेक्स्ट है, प्राणायाम की कितनी अवस्थाएं हैं, वर्णन कीजिए। तो देखिए प्राणायाम श्वास का नियंत्रण करने की एक विधि है। प्राणायाम की जो है तीन अवस्थाएं होती है, पूरक यानी कि श्वास को अंदर खींचना, रेचक श्वास को बाहर निकालना और कुंभक श्वास को जो है यानी कि सांस को कुछ देर अंदर रोकना। ये जो तीन अवस्थाएं होती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्राणायाम में श्वास अंदर की ओर खींचकर रोक लिया जाता है और कुछ समय रोकने के पश्चात फिर श्वास बाहर निकाला जाता है। इस तरह श्वास को धीरे धीरे नियंत्रित करने का जो समय है बढ़ा लिया जाता है। अपनी बाई नाक को बंद करके दाईं नाक द्वारा श्वास खींचने खींचें और थोड़ी समय तक रोक के छोड़ दें। इसके पश्चात दाईं नाक बंद करके बाईं नाक द्वारा पूरा श्वास बाहर निकाल दें। फिर दाईं नाक को बंद करके बाईं नाक द्वारा श्वास खींचकर थोड़े समय तक रोक के छोड़ें। इससे प-, जो है इसके पश्चात दाईं नाक बंद करके पूरा श्वास बाहर निकालें। इस प्रकार इस प्रक्रिया को कई बार दोहराना चाहिए। नेक्स्ट है, मुद्रा ठीक रखने के लिए क्या करना चाहिए? तो भोजन की कमी के कारण आई कमजोरी को ठीक करना चाहिए। नेक्स्ट है, बच्चों को न तो तंग कप, जो है कपड़े पहनने चाहिए और न ही तंग जूते। हमें गलत ढंग से न तो चलना चाहिए और न ही पढ़ना और बैठना चाहिए। उचित और पूरी नींद लेनी चाहिए। बच्चों के स्कूल बैग का भार जो है हल्का होना चाहिए, वजन कम होना चाहिए। सोते समय शरीर को अधिक मोड़ना नहीं चाहिए।
इसी के अथवा में व्यायाम करने के कोई पांच लाभ बताइए। तो व्यायाम करने से शरीर की मांसपेशियां लचकदार और मजबूत बनती है, शरीर में कार्य करने की क्षमता बढ़ जाती है। व्यायाम करने से शरीर हष्ट-पुष्ट रहता है और बुढ़ापा देर से आता है। व्यायाम करने से भूख अधिक लगती है और पाचन क्रिया ठीक रहती है। व्यायाम करने से रात को नींद अच्छी आती है। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, दूध को पूर्ण भोजन क्यों कहा जाता है, वर्णन कीजिए। दूध को पूर्ण भोजन कहा जाता है क्योंकि इसमें सभी पोषक तत्व विद्यमान होते हैं। इसके अंदर सतासी प्रतिशत पानी और तेरह प्रतिशत ठोस पदार्थ हैं। इसके अलावा इसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, खनिज और विटामिन बी, विटामिन बी जो है भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दूध में उपस्थित ये तत्व इसे पूर्ण भोजन बनाने में जो मदद करते हैं। आपको बताना है नींबू के अंदर जो है कौन सा विटामिन होता है, यानी कि आपको जो है यहाँ पे बता, बताना है दूध के अंदर कौन सा विटामिन होता है, जरूर कमेंट सेक्शन में, सॉरी नींबू के अंदर कौन सा विटामिन होता है जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। नेक्स्ट है नॉकआउट पद्धति व लीग पद्धति में अंतर बताएं, दोनों में क्या अंतर है। तो पहले बात कर लेते हैं नॉकआउट पद्धति। नॉकआउट प्रणाली के अंतर्गत टीमों को गिनती, टीमों की गिनती देखकर विगत चार वर्षों की विजयी टीमों को बारी दी जाती है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि इनमें से कोई टीम पहले चरण में एक दूसरे से मुकाबला करके हार न जाए। सामान्यतः विगत वर्ष की विजयी टीम को सबसे ऊपर, रनर अप टीम को सबसे नीचे और तीसरे व चौथे स्थान पर रहने वाली टीमों को कहीं बीच में रखा जाता है। शेष टीमों को उनकी स्थिति या पर्चियां डालकर जोड़ियों में बदला जाता है। फाइनल में जीतने वाली टीम को विजेता और हारने वाली या दूसरे नंबर पर आने वाली टीम को उपविजेता यानी कि रनर अप घोषित किया जाता है और सेमीफाइनल में हारने वाली टीम को तीसरा या चौथा स्थान मिलता है। नेक्स्ट है लीग पद्धति। लीग टूर्नामेंट वह टूर्नामेंट है जिसमें भाग लेने वाली प्रत्येक टीम एक दूसरे के खिलाफ खेलती है। इस टूर्नामेंट में विजयी टीम को दो अंक, मैच को ड्रा करवाने वाली टीम को एक एक अंक और हारने वाली टीम को शून्य दिया जाता है। लीग प्रणाली में सर्वाधिक अंक अर्जित करने वाली टीम को विजयी घोषित कर इनाम दिया जाता है। यदि दो टीमों के अंक बराबर हों तो ऐसी स्थिति में उनको द्वारा किए गए प्रदर्शन के आधार पर विजेता टीम का जो है फैसला किया जाता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे निबंधात्मक प्रश्न दिए गए हैं। स्वास्थ्य ही मन धन है, धन है की विवरणात्मक व्याख्या करते हुए स्वास्थ्य के महत्व का वर्णन करें। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, मैं ये मैं अलग से वीडियो में आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। इसी के अथवा में देखिए प्राथमिक सहायक के गुणों का वर्णन करें, ये भी पाँच नंबर का है। आधुनिक युग में शारीरिक शिक्षा के महत्व पर प्रकाश डालिए। इसी के अथवा में एक और क्वेश्चन दिया गया है कि योग का इतिहास उतना ही पुराना है जितना कि भारत का इतिहास, विवेचन कीजिए व योग के लाभ लिखिए। क्वेश्चन थर्टी, शारीरिक शिक्षा का अर्थ व परिभाषा और कोई तीन उद्देश्य लिखिए। इसी के अथवा में एक और क्वेश्चन है कि नॉकआउट पद्धति में आठ टीमों का जो है फीचर तैयार करें। यहाँ तक वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो के बीच में मैंने आपसे जो है दो क्वेश्चन पूछे हैं, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो उन क्वेश्चनों के आंसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इस कोने में आपको जो है वेबसाइट का नाम दिख रहा होगा, इस वेबसाइट पे जो है जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.